आपकी गतिविधियों के स्तर के आधार पर आपका हृदय एक मिनट में लगभग साठ से सौ बार धड़कता है। ये व्यायाम के दौरान अधिक हो सकते हैं या आराम के समय कम हो सकते हैं। सामान्य हृदय की धड़कनों की गति और उसकी ताल ये सुनिश्चित करते हैं कि ऑक्सीजन युक्त रक्त शरीर के सभी अंगों जैसे कि मस्तिष्क और फेफड़े उन तक पहुँचता है। हृदय में कोशिकाओं का समूह होता है जिसे कार्डियाक कंडक्शन सिस्टम कहा जाता है। वो हृदय की प्रत्येक धड़कन की गति और ताल को नियंत्रित करने के लिए बिजली के आवेगों का उपयोग करती है। हर एक धड़कन की शुरुआत दाएँ एंट्रियम यानी कि आलिंद में साइनोएट्रियल या एसएनोड में होती है। फिर वो हृदय के चैम्बर यानी कि कक्ष, जिन्हें एंट्रिया यानी कि आलिंद या हृदय के ऊपर के दो कक्ष और वेंट्रिकल्स यानी कि नीलय या हृदय के नीचे के दो कक्ष कहा जाता है, उनकी दीवारों में फैलता है, जिसके कारण वे सिकुड़ते हैं। हृदय की हर एक धड़कन के साथ इस प्रक्रिया को दोहराया जाता है। जब इस कार्डियाक कंडक्शन सिस्टम में समस्याएँ उत्पन्न होती है तो हृदय में एक असाधारण ताल उत्पन्न होता है, जिसे अरिथमिया यानी कि अतालता कहा जाता है। इस कारण से पल्स यानी कि नाड़ी अनियमित हो सकती है। एरिथमिया एंट्रिया यानी कि आलिंद या वेंट्रिकल्स यानी कि निलय में हो सकता है। एरिथेमिया यानी कि अतालता के प्रकारों में शामिल है फिब्रिलेशन, जो कि एक हृदय की धड़कन की अनियमित ताल है। ट्रैकिकार्डिया, जो कि एक तेज हृदय की धड़कन की ताल है, जिसमें प्रत्येक मिनट में हृदय सौ से अधिक बार धड़कता है। और ब्रेडिकार्डिया, जो कि एक धीमी हृदय की धड़कन की ताल है, जिसमें प्रत्येक मिनट में हृदय साठ से कम बार धड़कता है। एट्रियल फिब्रिलेशन एरिथेमिया यानी कि अतालता का सबसे सामान्य प्रकार है। अव्यवस्थित आवेगों के कारण दोनों आलिंद यानी कि हृदय के ऊपर के दो कक्ष तेजी से और अव्यवस्थित तरीके से कंपन करते हैं या थरथराते हैं। आलिंद में होते टैकीकार्डिया को सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया कहा जाता है। फोकल एट्रियल टैकीकार्डिया में आलिंद की दीवारों के अंदर के छोटे क्षेत्रों में ऐसे आवेग शुरू होते हैं, वहाँ से संचारित होते हैं, जिससे दोनों आलिंद तेजी से लेकिन नियमित ताल के साथ सिकुड़ते हैं। एंट्रियल फ्लटर में आलिंद के दीवारों के अंदर के बड़े क्षेत्रों में ऐसे आवेग शुरू होते हैं या वहाँ से संचारित होते हैं, जिससे दोनों आलिंद तेजी से लेकिन नियमित ताल के साथ सिकुड़ते हैं। तेजी से और नियमित रूप से संकुचन के साथ टैकीकार्डिया निलयों में भी हो सकता है। इन परिस्थितियों में यह संभव है कि शरीर को पर्याप्त रक्त न मिल सके, क्योंकि रक्त से पूरा भरे और उससे पहले नलियों में संकुचन आ जाती है।
सबसे गंभीर एरिथमिया यानी कि अतालता है वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, जिसमें निलयों की दीवार के अंदर कई सारे आवेग उच्च गति से प्रसारित होते हैं। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में निलय धड़कने की बजाय कांपते हैं। ये स्थिति एक मेडिकल इमरजेंसी है, क्योंकि इसमें हृदय को शरीर को या अपने आप को प्रभावी रूप से रक्त पंप नहीं कर सकता है, यानी कि रक्त नहीं पहुंचा सकता है। कभी-कभी एसए नोड में या नलियों में जाने वाले विद्युतीय आवेग के मार्ग में समस्या पैदा होने से धड़कनें धीमी पड़ जाती है, जिसे ब्रेडिकार्डिया कहा जाता है। यदि हृदय बहुत ही धीमी ताल में धड़के तो शरीर को पर्याप्त ऑक्सीजन युक्त रक्त नहीं मिल पाता है। आपके एरिथेमिया यानी कि अतालता के प्रकार के आधार पर आपके डॉक्टर आपको निम्नलिखित उपचारों में से एक या अधिक की सलाह दे सकते हैं। जीवन शैली में परिवर्तन, जैसे कि हृदय के लिए स्वस्थ हो ऐसा भोजन खाना, व्यायाम करना, धूम्रपान छोड़ना। दवाइयाँ लेनी, जैसे एंटी एरिथमिक दवाइयाँ और बीटा ब्लॉकर्स। कैथेटर एब्लेशन में, जिसमें हृदय के अंदर डाली गई एक पतली तार के द्वारा हृदय जिनके उत्तंक के कारण एरिथमिया होता है, उन्हें गर्म या ठंडी ऊर्जा के द्वारा नष्ट कर देना। इम्प्लांटेबल डिवाइस यानी कि हृदय की गति या ताल में सुधार करने के लिए हृदय में उसके लिए विशेष उपकरणों का शरीर में प्रत्यारोपण करना, जैसे कि पेसमेकर या डिफिब्रिलेटर।